What is true love? सच्चा प्यार क्या होता है? क्या आप जो समझ रहे हैं वही सच्चा प्यार है या फिर उसका मतलब ही कुछ और है? Hello friends, love tips YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। जब भी हम सच्चे प्यार की बात करते हैं तब हमें लगता है कि हमें जो पसंद आ गया, हमें जो लग रहा है वही सच्चा प्यार। लेकिन सच्चे प्यार में कुछ चीज़ें होती हैं, उसमें नंबर चार पे म्यूचुअल ग्रोथ। आपका सच्चा प्यार हुआ है या सामने वाले को आपसे सच्चा प्यार हुआ है तो हमेशा वो सोचेगा कि साथ में ग्रोथ। म्यूचुअल ग्रोथ से होता क्या है, एक दूसरे के करियर को हम सपोर्ट करते हैं, एक दूसरे की फैमिली, एक दूसरे के नेचर को एक्सेप्ट कर लेते हैं और एक दूसरे को जैसा करना है उसकी फ्रीडम का एक माहौल रिश्ते में बन जाता है। और सच्चा प्यार करने वाला हमेशा ऐसा माहौल बनाता ही बनाता है, क्योंकि उन्हें लगता है कि सामने वाले को जो भी इच्छा हो वो करे, चाहे शुरुआत में उसका विरोध हो या कुछ चीज़ों के लिए इनकार हो, लेकिन वो करे और उसको सपोर्ट वो करे, क्योंकि ग्रोथ के लिए हमेशा सपोर्ट अगर किया जाए तो रिश्ता का ग्रोथ होता ही होता है। तो म्यूचुअल ग्रोथ सच्चे प्यार में होता है। नंबर तीन में सपोर्ट। देखिए, म्यूचुअल ग्रोथ, साथ में ग्रोथ करना, लेकिन एक चीज़ होती है कि सिर्फ कह दिया कि हाँ ठीक है ग्रोथ होना है, लेकिन एक चीज़ होती है कि सपोर्ट भी करना, चाहे वो मेंटली हो, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट मेंटली इमोशनली होता है, उसके बाद फिजिकली हो या फाइनेंशियली हो, तीनों चीज़ें बहुत ही काम की हो जाती है, बहुत ही इफ़ेक्टिव हो जाती है सच्चे प्यार में। और सच्चा प्यार करने वाला हमेशा अपने साथी को किसी भी चीज़ के लिए सपोर्ट करता है। हाँ, कुछ गलत चीज़ों के लिए सपोर्ट नहीं करता है, लेकिन कुछ समझेंगे कि हमारे गलत कामों में साथ नहीं देता तो वो सच्चा प्यार नहीं है, नहीं, वो चीज़ समझने लायक। सच में आपको लगता है कि नहीं इसमें सपोर्ट करना चाहिए और आपका साथी सपोर्ट करता है तो समझ लीजिए सच्चा प्यार है, ये बड़ा संकेत है। नंबर दो पे है रिस्पेक्ट, सम्मान देना। ये कुछ लोग नहीं करते, ज़्यादातर केस में ऐसा देखा गया है कि जो ज़्यादा सक्षम है वो सामने वाले का सम्मान नहीं करता, रिस्पेक्ट नहीं करता। लेकिन सच्चा प्यार करने वाला हमेशा रिस्पेक्ट करेगा वो इंसान की, वो इंसान ने जो टाइम दिया उसकी, वो इंसान क्या सोच रहा है उनके बारे में उसकी, हर चीज़ के बारे में वो ये कहते रहेंगे, एक सम्मान की नज़र से रिश्ते में देखते रहेंगे। नंबर एक पे अंडरस्टैंडिंग। जब भी हम सच्चे प्यार की बात करते हैं तो अगर आप कहते हैं कि मुझे सच्चा प्यार हो गया है तो मतलब कि आप कह रहे हैं कि मुझे उतनी अंडरस्टैंडिंग हो गई है कि सामने वाला क्या करता है, मैंने उन्हें एक्सेप्ट कर लिया है, मैंने समझ लिया है। तो अंडरस्टैंडिंग बहुत ही बड़ी चीज़ है। जो इंसान अंडरस्टैंडिंग रखता है रिश्ते में, समझ रखता है साथी के बारे में, रिश्ते के बारे में, अपने खुद के बारे में, तो समझ लीजिए कि वो सच्चा प्यार करने वाला कहलाएगा। तो सच्चा प्यार का इस तरह का कॉन्सेप्ट है, एक चीज़ है समझने लायक कि जिसमें म्यूचुअल ग्रोथ हो, सपोर्ट हो, अंडरस्टैंडिंग हो, जिसमें एक दूसरे के बारे में सोचना हो, तो एक दूसरे के बारे में रिस्पेक्ट, ये सब कुछ, और ये सब कुछ आता है प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग से, इसलिए पहले नंबर पे अंडरस्टैंडिंग था। तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि सच्चा प्यार आप क्या सोचते हो उसके बारे में। तो मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों, फैन वीडियो को देख रहे हैं सारे जी बी एफ रांझा मजनू लैला, जो भी वीडियो अच्छा लगा लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। कोई भी सवाल या सुझाव हो कमेंट बॉक्स बताना ना भूलिए। थैंक यू दोस्तों, नो बेटर लिव बेटर।